hello guys, मैं हूं संतोष जावरिया और आप देख रहे हैं Anupam Education चैनल। हमारे चैनल पर एक बार पुनः आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत है। इस video के अंतर्गत हम आपको 12th physics के क्वेश्चन बैंक के unit 5th, जिसके अंतर्गत अध्याय 8 आता है, जिसका नाम है विद्युत चुंबकीय तरंग, उसके बहुविकल्पी और रिक्त स्थान की पूर्ति वाले प्रश्नों की चर्चा करेंगे। और जैसे ही ये हमारा जो सारी यूनिट्स हैं उनके बहुविकल्प प्रश्न और रिक्त स्थान की पूर्ति वाले प्रश्न खत्म होते हैं, वैसे ही हम अतिलघुत्तरी और दीर्घवृत्तीय प्रश्नों के वीडियो भी आपके लिए प्रसिद्ध करेंगे या अपलोड करेंगे। चलिए फिलहाल यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन इस तरह से है, सबसे कम तरंग दैर्ध्य किसकी होती है? यहाँ पर पूछा गया है एक्स किरणें, दृश्य किरणें, दृश्य प्रकाश, गामा किरणें, अवरक्त किरणें। तो देखिए सबसे कम तरंग दैर्ध्य होती है वो गामा किरणों की होती है। इसी प्रश्न को आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि सबसे अधिक आवृत्ति किसकी होती है, जिसकी तरंग दैर्ध्य सबसे कम उसकी आवृत्ति सबसे अधिक। यदि आवृत्ति के बारे में पूछा जाता तो भी हमारा आंसर गामा किरणें होता। चलिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन हमारा इस तरह से, विद्युत चुंबकीय तरंग में विद्युत क्षेत्र के परिणाम ई तथा चुंबकीय क्षेत्र के परिणाम बी में क्या संबंध है? तो पहला आंसर है बी बराबर ई बाई सी, दूसरा है ई बराबर बी बाई सी और तीसरा है ई बराबर बी और चौथा है सी बराबर बी इंटू ई। तो देखिए ये राइट आंसर सेकेंड वाला है, आपने पढ़ा होगा फार्मूला सी बराबर ई बाई बी। अब चूंकि सी बराबर ई बाई बी इन चारों आंसर में से आपको सीधे सीधे नहीं दिखेगा, लेकिन ये सेकेंड वाला आंसर ही सी बराबर ई बाई बी है, इसलिए ये राइट आंसर हमारा ये रहेगा। अगला क्वेश्चन हमारा आता है, ओजोन मंडल अवशोषित करता है, किसको करता है? तो दृश्य प्रकाश, माइक्रो तरंग, अवरक्त विकिरण और पराबैंगनी विकिरण। तो ये करता है पराबैंगनी विकिरणों को अवशोषित कर लेता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, यदि विद्युत चुंबकीय तरंगों में विद्युत वेक्टर एक्स दिशा में तथा चुंबकीय वेक्टर वाई दिशा में है तो उसकी संचरण की दिशा होती है। तो देखिए विद्युत चुंबकीय तरंग की परिभाषा होती है कि इसमें विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र परस्पर लंबवत होते हैं तथा तरंग संचरण की दिशा इन दोनों के लंबवत होती है। तो जो एक्स अक्ष और वाई अक्ष के लंबवत होगा तो वो कौन सा होगा? जेड होगा। तो इसकी दिशा कौन सी अक्ष के अनुदिश होगी? जेड अक्ष के अनुदिश होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, दृश्य प्रकाश की तरंगदैर्ध्य की कोटि क्या होती है? तो दस की घात दस मीटर, दस की घात आठ मीटर, दस की घात चार मीटर और दस की घात ऋण आठ मीटर। थोड़ा जूम कर लेते हैं, शायद ऋण है, हाँ मैंने इसको धन पढ़ दिया था तो आप ध्यान रखना, दस की घात ऋण छः मीटर हमारा राइट आंसर होगा। इट मीन्स हमारा सेकेंड आंसर क्या है, सही है, दस की घात ऋण छः मीटर इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि रिक्त स्थान की पूर्ति से संबंधित है। तो ये इस तरह से विद्युत चुंबकीय तरंगों के स्पेक्ट्रम में सर्वाधिक आवृत्ति वाली तरंग, तो देखिए जिसकी सब आवृत्ति सबसे अधिक होती है उसकी तरंग सबसे कम होती है। और अभी हमने जिस सबसे कम आवृत्ति वाली तरंग कौन सी पढ़ी थी, आ, कम तरंगदैर्ध्य वाली तरंग कौन सी पढ़ी थी, गामा किरण पढ़ी थी। और वहाँ पर इसी को घुमा के पूछा गया सबसे अधिक, अधिक कम के जाए क्या करते हैं, अधिक आवृत्ति वाली, तो वो कौन सी होगी, वो भी गामा किरण होगी। तो आपको यहाँ पर क्या लिखना है, गामा किरण, गामा किरण। चलिए उसके बाद आता है विद्युत चुंबकीय तरंगे होती है। तो विद्युत चुंबकीय तरंगे किस प्रकार की होती है, अनुप्रस्थ होती है, अनुदैर्ध्य होती है, तो ये होती है अनुप्रस्थ होती है। लेकिन आपसे पूछ लिया ध्वनि तरंग कैसी होती है, तो वो आपको लिखना है अनुदैर्ध्य। लेकिन फिलहाल बात है विद्युत चुंबकीय तरंग की, इसलिए राइट आंसर कौन सा है, अनुप्रस्थ तरंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पराबैंगनी लैंप, लैंपों के बल्ब के बनाए जाते हैं। तो देखिए पराबैंगनी लैंपों के जो बल्ब है वो क्वार्ट्ज के बनाए जाते हैं, क्वार्ट्ज, क्वार्ट्ज इसका राइट आंसर होगा। प्रश्न खड़ा ये होता है कि बल्ब जनरली कांच के बने होते हैं, तो कांच के क्यों नहीं बनाए जाते हैं। ऐसा भी दो नंबर का प्रश्न आपसे पूछा सकता है कि पराबैंगनी प्रकाश देन विकिरण वाले जो बल्ब है वो कांच के क्यों नहीं बनाए जाते हैं, कि कांच इन किरणों को क्या कर लेता है, अवशोषित कर लेता है, इसलिए ये जो कांच के नहीं बनाए जाते बल्कि क्वार्ट्ज के बनाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है, जीवाणुनाशक के रूप में तरंगों का उपयोग किया जाता है। तो जीवाणुनाशक के रूप में पराबैंगनी तरंगों का उपयोग किया जाता है। इसका आंसर क्या रहेगा, पराबैंगनी तरंग। पराबैंगनी तरंग है वो जीवाणुओं को नाश कर देती है, उनको नष्ट कर देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सूक्ष्म तरंगों की तरंगदैर्ध्य का परास क्या होता है। तो देखिए सूक्ष्म तरंगों की तरंगदैर्घ्य का जो परास होता है वो दस की घात नौ हर्ट्ज से दस की घात बारह हर्ट्ज होता है। ये आपको ध्यान रखना है। इसी को ऐसा भी लिखा सकता है एक गीगा हर्ट्ज से एक हज़ार गीगा हर्ट्ज, ये भी आप लिख देंगे तो सही होगा क्योंकि दोनों का मतलब एक ही होता है। एक गीगा, गीगा का मतलब दस की घात नौ, तो यहाँ पे देखिए गीगा हटाएंगे दस की घात नौ आ जाएगा, और यहाँ पे गीगा हटाएंगे दस की घात नौ, दस की घात नौ और ये दस की घात तीन हो गया, दस की घात बारह। तो इस तरह से आप देख पा रहे हैं इसका एक गीगा हर्ट्ज से एक हज़ार गीगा हर्ट्ज या दस की घात नौ हर्ट्ज से एक हज़ार सॉरी दस की घात बारह हर्ट्ज होता है। इसके अतिरिक्त अति लघुत्तरीय प्रश्न के लिए हम अगला वीडियो बनाएंगे। हमारे इस वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद साथियों। जय हिंद, जय भारत।